नमस्कार दोस्तों, एयर इंडिया की जिन उड़ानों का इंतज़ार लोग काफ़ी लंबे समय से कर रहे थे, अब फाइनली एयर इंडिया उन उड़ानों को चालू करने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Dallas और Los Angeles की डायरेक्ट अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों के बारे में। बहुत सारे भारतीय जो कि Dallas और एलए के आसपास रहते हैं, उन सभी लोगों की तरफ से डिमांड आ रही थी कि एयर इंडिया की डायरेक्ट उड़ानें इन दोनों लोकेशंस के लिए भी चालू की जाए। तो अब फाइनली ये कंफर्म हो गया है कि एयर इंडिया इन उड़ानों को चालू करने जा रही है। दोस्तों, आपको बता दें कि DGCA की तरफ से विंटर शेड्यूल की जो उड़ानें अप्रूव की गई हैं, उन उड़ानों की लिस्ट में Dallas और Los Angeles का इन दोनों रूट्स का नाम शामिल है। आपको बता दें कि एयर इंडिया इन दोनों लोकेशंस के लिए दिल्ली एयरपोर्ट से अपनी फ़्लाइट सप्ताह के सातों दिन ऑपरेट करेगी और इसके लिए एयर इंडिया बोइंग triple seven aircraft का इस्तेमाल करेगी, जिससे कि यात्री सीधे दिल्ली से इन दोनों लोकेशंस के लिए अब ट्रैवल कर पाएंगे। दोस्तों, इसके बारे में एयर इंडिया ने अभी तक कोई भी ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं किया है। ये जो भी खबर है ये DGCA की तरफ से सामने आई है। एयर इंडिया बहुत ही जल्दी अपने ऑफिशियल वेबसाइट और ट्विटर हैंडल अकाउंट्स पर भी इसकी जानकारी शेयर करेगी। जैसे ही इसके बारे में जानकारी आएगी, हम आपको वीडियो के माध्यम से बताते रहेंगे। फिलहाल के लिए काफ़ी अच्छी खबर है, जिन उड़ानों का इंतज़ार लोग काफ़ी लंबे समय से कर रहे थे और अब फाइनली ये उड़ानें अब शुरू होने जा रही है। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको ज़रूर लाइक करें और चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।